नमस्कार दोस्तों आप सभी का माय चैनल पर आधिक स्वागत है दोस्तों कल सोमबार यानि की 15 अपरेल 2004 से से शेर बजार में ट्रेटिंग का एक नया वीक सुरू हो जाएगा जिसमें से चार दिंग ट्रेटिंग होगी 15 और 16 अपरेल यानि की सोमबार मंगलवार को बुद्वार को राम नौमी के उपलच में चुटी रहेगी और फिर उसके बाद 18 और 19 अपरेल को यानि की व्रस्पतिवार और सुक्रवार को ट्रेटिंग होगी तो दोस्तों जैसा कि अभी लास् सिसें सिक्स और एनसी लगवग फ्लैट बंद हुए हैं बेसी में तीन दसम्लों 32 पॉइंट के गिरावट के साथ चौत्रजाद 245 पर बंद हुआ है और निप्टी 50 पांद सम्लों 7 पॉइंट बढ़कर के 22519 पर बंद हुआ है और दोस्तों जो अब ये अगला वीक अभी स्टार्ट होगा सोंबार 15 अफ्राइल 2026 से इसमें कुछ मात पूंग खबर हैं जो हमें ध्यान में रखनी होंगी जिससे कि हम बजार को अधिक से अधिक समझ सकते हैं और उसके साब से अपने ट्रेडिंग का प्रोगाम बनाएंगे तो अधिक से अधिक प्राफिट कमाएं दोस्तों इसमें वीक में जो सबसे अधिक मात पूंग प्रभाव पढ़ने वाला है वह अर्निंग्स का जैसा कि अब क्यूफोर्स के कंपनियों के डाटा आने सुरू हो गए हैं तो इस हपते में लगबग 63 कंपनियां अपना दम दिखाएंगी जो कि अपने रिजल्ट्स इसमें से जो सबसे मुख कंपनियां हैं इन्फोसेस, SDFC बैंक बजा जातो, SDFC असेट्स मैनेजमेंट, SDFC लाइफ, इंसुरेंस और भी प्रो मुख करूप से कंपनियां हैं इनके रिजल्ट्स बजार को बहुत ही इलाड़ ला सकते हैं इसके अलावा जियो फैनेसिल सर्वि इन्मुनिकेशन्स, परसिस्टेंस, सिस्टम्स और ICIC सेकूर्टीज की रिजल्ट्स आएंगे इससे बजार में स्टाग स्पेसिफिक मुवमेंट होने की उम्मीद हैं साथ ही दोस्तों कि डोमेस्टिक एकोनामिक डाटा पर वियाबलों को नजर रखनी पड़ेगी तो दोस्तों इसमें डबलू पी आई इंफ्लेशन नंबर्स जो मार्च के हैं वह 15 अपरेल को होसित होंगे साथ ही बैंक लोन और डिपाजिट ग्रोथ जो पिछले अभी पांच अपरेल को फो कि फारेन एक्सेंज डिजर्व का वीक जो बारा परल खतम हुआ है उसके डाटा उननीस अपरेल को गोसित किया जाएंगे इस पर नजर बना करके आप रखिएगा साथ ही 200 गलोबल एकोनामी डाटा पर इपी नजर आपको रखनी होगी इसमें चाइना के जीटीपी नंबर जो कि फर्स्ट कोटर्स के इस कलिंडर येज के आएंगे उसमें हम लोगों को नजर बना करके रखनी होगी और ये डाटा काफी मात फूं माने जा रहे हैं साथ ही हम लोगों को यूजियस के रिटेल सेर्स डाटा जो मार्च और जाब डाटा हैं उन पर अभी नजर बना करके रखनी पड़ेगी और दोस्तों जो मुख खवारी समय चल लई है बजार के लिए सिर्फ बजार के लिए वह है यह फाइस दोस्तों यह फाइस फिर से एक बार लगातार सिलिंग में लगे हुए हैं और इनोंने अभी पिछले फ्राइड़ी को जो बेज डाले हैं और देखा जाएं तो पूरे वीक में 6500 करोड के सेर्स बेज डाले हैं और पूरे इस मैने में अपरेल में अब तक की बात की जाए तो दस्याद 362 करोड का माल कैस सेग्मेंट से निका लिया है यह फाइस का माल निकालना थोड़ा से अर बजार के लिए अच्छा नहीं है और इससे बजार में थोड़ा अपरात पड़ी का माहल बन सकता है क्योंकि इस समय जो यह फाइस जो अपना माल निकालना है उसमें से जियो पॉलिटिकल टेंशन और इंडिया मॉरिटेस टेक्स कि जो वैलुएसन चल लई है साथ ही यूज़ बांड इगली जो बढ़ रहा है उसकी वज़े से यह फाइस अपना माल निकालने में डटे हुए लेकिन अच्छी बात ही है कि डियाइस 12,233 करोड का माल पिछले अपते में खरीदा हुआ है और दोस्तों आई पियो की बात की जाए तो इस अपते कोई भी में बोर्ड पर प्राइमरी मार्केट्स में आई पियो नहीं है लेकिन एसे में की छेतर में दो कमपनिया अपना आई पियो जरू ला रहे हैं जिसमें से 50,3 करोड का रामदेव बावा सॉल्वेंट पब्लिक इस हुआ रहा है अब दोस्तों बात कर लेते हैं टेक्निकल वीव के बारे में दोस्तों टेक्निकल वीव ये इंडिकेट कर रहा है कि मार्केट नेक्स्ट वीक में तोड़ा अंसर्टेंटी का माल दिखा सकती है क्योंकि इसमें ग्लोबल मार्केट कंडिशन्स तोड़ा ज्यादा हावी हो सक और दोस्तों जो फ्राइडे को सेल आफ हुआ है उसके इसाफ से 22 तीन सो और 22 का जोन सफोर्ड लेपिल पर दिखाई पड़ रहा है साथ ही दोस्तों यही मार्केट्स में तोड़ा यह ब्रेक आउट 22 का होता है तो दोस्तों 22 के मार्क्स तक भी बजार लुड़क सकता है और दोस्तों यह इसके अफर लेबिल की बात की जाए तो इसमें जो आंगे रेजिस्टेंस लेबिल अधिक्तम दिख सकती है वो 22,800 की लेबिल पर आपको तगड़ा रेजिस्टेंस देखने को मिल सकता है साथ ही यह फाइस क्यूज को भी यह नजर डालेंगे तो इसमें भी 22,000 और 22,000 मुक्ष सपोर्ट अगले अपते में दिखाई दे रहा है साथ ही रेजिस्टेंस 22,600 और 22,700 लेबिल पर फुचर अपसन के इसाफ से यह लेबिल मुक्ष रूप से मानी जा रही है दोस्तो यह थे मुक्ष सेरबजार के लिए अगले अपते में मुक्ष कवरों को द्यान में रखने के लिए जो कि हम बजार को अच्छी तरह से समझ सकते हैं और अपने ट्रेट को अच्छी तरह से कर सकते हैं और अधिक से अधिक प्राफिट कमा सकते हैं तो दोस्तों मेरी तरफ से इस अपते में आप सेर बजार से अधिक से अधिक प्राफिट कमा इसके लिए मेरी अधिक सुब कामन बन्यवाद